om shanti. आज दिनांक 24 july 2022 अव्यक्त बाप दादा ने रिवाइज कोर्स 18 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, मेरे मेरे को समाप्त कर, पुरानी दुनिया से मरने वाले निर्भय व ट्रस्टी भव। आज बाबा हम बच्चों को निर्भय व ट्रस्टी भव का वरदान देते। वरदान में बाबा कहते, मेरे मेरे को समाप्त कर, पुरानी दुनिया से मरने वाले निर्भय व ट्रस्टी भव। डिटेल में बाबा कहते, लोग मरने से डरते हैं और आप तो मरे। बाप दादा कहते, लोग मरने से डरते हैं और आप तो हो ही मरे हुए। नई दुनिया में जीते हो, पुरानी दुनिया से मरे हुए हो, तो मरे हुए को मरने से क्या डर, वे तो स्वतः ही निर्भय होंगे। बाप दादा हम बच्चों को इस संगम युग पर एडॉप्ट कर अपनी संतान बनाते, तो रूहानी बाप की हम रूहानी संतान बनते। बाबा हमें सर्वप्रथम पहला पाठ पढ़ाते, तुम एक आत्मा अजर अमर अविनाशी हो, तुम निराकार पिता परमात्मा की संतान हो। तो हम आत्मा अजर अमर अविनाशी हैं, तो हम मरने से निर्भय हो गए, अर्थात डर हट गया। अब बाबा कहते कि तुम आत्मा जब आए थे तो निराकार अशरीरी आए थे, सोलह कला संपूर्ण सर्वगुण संपन्न संपूर्ण निर्विकारी संपूर्ण अहिंसक आए थे, तो अब तुम्हें घर जाना है ऐसा ही बनकर। तो ऐसा बनने के लिए बाप दादा पुरुषार्थ बताते हमें कि तुम इस मर्जीवा जन्म में खुद को निराकार आत्मा अनुभव करो, मुझ पिता परमात्मा को याद करो। देह तथा देह के बंधन से, सुख सुविधा के साधनों से खुद को न्यारा प्यारा अनुभव करो। इन कर्मेंद्रियों का सहारा लेकर जो भी कर्म करते हो, निमित्त होकर करो, ट्रस्टी होकर हर आत्मा के पार्ट को देखो, ड्रामा के हर सीन को देखो। तो हम जितना जितना खुद को आत्मा अनुभव करते हैं उतना हम निर्भय बनते जाते हैं। और ट्रस्टी होकर जब कर्म करते हैं, ट्रस्टी होकर जब हम अन्य आत्माओं के पार्ट को देखते हैं, स्वयं के पार्ट को देखते हैं, तो हम न्यारे और प्यारे स्वतः बन जाते हैं। आगे बाप दादा कहते, लेकिन यदि कोई भी मेरा मेरा होगा तो माया बिल्ली म्याऊं म्याऊं करेगी। लोगों को मरने का, चीजों का या परिवार का फिक्र होता है, आप ट्रस्टी हो, यह शरीर भी मेरा नहीं है इसलिए न्यारे हो, जरा भी किसी से लगाव नहीं। हम बच्चों को बाबा श्रीमत दे देते कि जो भी जिम्मेवारियां हैं, जो भी बोझ हैं, सब मुझे दे दो, खुद न्यारे प्यारे हल्के होकर रहो, क्योंकि अब तुम बच्चों को अपने घर जाना है तो सर्वप्रथम तुम्हें हर कर्म, हर बोल, हर संकल्प सेवा अर्थ करना है, क्योंकि यह जो तुम्हें जन्म मिला है यह परमात्मा पिता की देन है और सेवा अर्थ हमें यह जन्म मिला। तो अब हम जो भी कर्म करते हैं उस पिता परमात्मा की सेवा अर्थ करते हैं। हमें पुरानी दुनिया से, पुराने देह से, पुराने सुख सुविधा के साधनों से न्यारा बना देता है बाबा। सर्व संबंध की अनुभूति कहता है मुझसे करो, सर्व प्राप्तियां मुझसे करो, और जो भी प्राप्तियां होती हैं उसे सेवा अर्थ लगाओ, यूज करो, स्वप्रति यूज करो, अन्य आत्माओं के प्रति यूज करो। तो जो भी सीन आती है, जो भी आत्मा का व्यवहार होता है, उसे साक्षी होकर देखो, जैसे कोई खेल चल रहा है। तो जब हम साक्षी होकर देखते हैं तो खुद का पार्ट अलग अनुभव होता है, सर्व आत्माओं का पार्ट अलग और बाबा का पार्ट अलग। तो किसी भी आत्मा के पार्ट में लगाव या झुकाव नहीं होता, क्योंकि हम बेहद की बाप की बेहद की संतानें हैं। हमारे बुद्धि में बेहद का कल्याण समाया हुआ है, तो हर कर्म सेवा अर्थ होगा, उस पिता विश्व कल्याणकारी पिता की श्रीमत अनुसार होगा, तो हम ट्रस्टी, निर्भय और न्यारे प्यारे स्वतः और सहज बन जाएंगे। तो अपने स्थूल और सूक्ष्म बंधनों की लिस्ट सामने रखने की बाबा श्रीमत देते कि लक्ष्य रखो, मुझे बंधन मुक्त बनना है, अब नहीं तो कब नहीं, सदा यही पाठ पक्का रहे। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, क्योंकि ब्राह्मण जीवन अर्थात लगाव मुक्त जीवन, न्यारा और प्यारा जीवन, एक के साथ संबंध बाकी सबके साथ संबंध ना रहे। क्योंकि बाबा कहते जब तुम गृहस्थी बनते हो, जिम्मेवारियां लेते हो, तो बोझ तले दब जाते हो, तो हर काम ट्रस्टी होकर करना, किया और मुक्त। स्लोगन में बाबा कहते अपनी दिल को ऐसा विशाल बनाओ जो स्वप्न में भी हद के संस्कार इमर्ज ना हो। अपने दिल को ऐसा विशाल बनाओ जो स्वप्न में भी हद के संस्कार इमर्ज ना हो। अर्थात बेहद का बाप हमें बेहद की संतान बनाता, तो हम बेहद के बाप की संतानें अपने मन बुद्धि द्वारा बेहद की सेवा अर्थ स्वयं को निमित्त बनाते। हद की इच्छाओं से, हद के संस्कारों से, हद के संबंधों से न्यारे और प्यारे बनकर एक पिता परमात्मा की याद की लगन में मगन रहते। सदा उस पिता के गुण तथा संस्कारों को धारण करने का लक्ष्य रखते। तो यही बाप दादा कहते, दिल को ऐसा विशाल बनाओ जो स्वप्न में भी पुराने संस्कार, हद के संस्कार इमर्ज ना हो। अच्छा, ओम शांति।